तो सबसे पहले क्यास को माल रख लेते हैं कि इसके रखेंगे पते हिला और इसमें डालोंगे एक ब्लास पानी और इसमें जब तो उबाल नहीं आता है तब तक इसे पकाएंगे उसके बाद इसमें डालेंगे तो इसमें टालेंगे अब चाय पती चाय पती बस थोड़ सी टालना है और जागा डालेंगे तो चाय कडवी हो जाएंगी दो चमज शक्कर आप चाय तो शक्कर आपको जितनी डालना आपके डाल सकते हो बड़ेंगे चाय सिट एक कप है इसमें मैंने दो ही चमज शक्कर डाली हूँ आप अपमें अंदास बिला गिए अध्रक को कदूगत करके डालेंगे जादा नहीं डालना है नहीं तो यह भी जादा हो जाएगा इसमें एक इलाइची डालेंगे इसके खुश्बू के लिए अच्छी लगती है इलाइची वाली ब्लैक टी आपके इसमें लोग भी डाल सकते हो अब इसे अच्छी से पूथ लेंगे इसमें देख चलका डाल दूगी पश्ट तोड़ोंची लोग और इलाइची जिसें गुट के डाली हो इसमें डालूगी तूरसी अध्याट्व्याट्वागत के यह बिलाओंग पश्बूद्वाट्वाट्वा तूरसी के पत्ते को दो ड़ोगी तूरसी के पत्ते को दो के डाली हूँ वह अच्छे खुआ भूए भूए है चाय की तो चाय पत्च शुकी है तब ग्यास को बन कर देंगे, अब कप में इंटे निकाल लेंगे, इसे चछाल के, तो ब्लैक्टी तयार हो चुकी है, काली चाय, तो आएए गाइस, ब्लैक्टी पेने, गर्मा गरम, तो इस तरह से ब्लैक्टी तयार हो चुकी है, और ये काली चाय पेना बहुत ही अच्छा है, अपने शरीर के लिए, झाल कि से ब्लैक्टी च्फ़ी टे की तो आएगयाँ, यद चाल ये पीड़ गरम, टो आएगयाँ, क वचुकी है, लेक्टी पेने, पहुत है, ए स के लिएcción,नी पहुत है, कि अर्मा छ़ाइस, पैस्ट जो रहाईश है, झाल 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 घर्मा गरं चाई झाल